Hi Bichabari, very warm welcome to the channel Shipra Mishra. This is Shipra Mishra and I hope you guys are doing fine. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हिंदी के एग्जाम में ध्यान में रखने वाली कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें, ऐसी बातें जो कि आपके एग्जाम में बहुत सारे नंबर्स आपके बचा सकती हैं। छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए और कल का एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है, तो फटाफट से देख लेते हैं क्या बात है। यार चारों सेक्शन देखिए, ये जो आज हम वीडियो आप ये देखने वाले हैं कि वीडियो आपको लिटरली हर एक लैंग्वेज पेपर में मदद करेगा, क्योंकि लैंग्वेज के अंदर यही कुछ ऐसे पैरामीटर्स होते हैं जो अभी हम डिस्कस करेंगे जो जज किए जाते हैं जब आपको मार्क्स अलॉट होते हैं। तो चारों सेक्शंस आपके पास में है हिंदी के अंदर भी। तो सबसे पहली बात तो जो मेरा टिप यहाँ पर रहेगा और जो आपको ध्यान रखना चाहिए वो ये है कि आपको पूरा का पूरा पेपर एक बार में नहीं पढ़ना है। पंद्रह मिनट का जो टाइम मिलता है उसके अंदर अगर आप पूरा पेपर पढ़ लेते हो और अगर आपको उसमें से कुछ समझ में नहीं आया तो क्या होगा ना कि आप बार बार उसी पे फोकस करते रहोगे, ये मुझे नहीं आता, ये मुझे नहीं आता। इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन वो वाला पार्ट जो आपको अच्छे से आता है, आप केवल उन चीजों पे फोकस करोगे जो आपको नहीं आती है, जिससे कॉन्फिडेंस डूबेगा। तो इसीलिए पूरे पेपर को नहीं पढ़ना है। इनफैक्ट आप अपने पंद्रह मिनट का यूटिलाइजेशन रीडिंग सेक्शन में कर सकते हो। पंद्रह मिनट में पैसेजेस पढ़ लिए आपने, अनसीन पैसेज पढ़ लिए और रीडिंग सेक्शन को शुरू कर दिया। अब रीडिंग सेक्शन में आपको ये ध्यान रखना है कि पंद्रह मिनट के अंदर भी घास नहीं काटनी है, केयरफुली आपने अपना पैसेज रीड करना है। याद रखना है कि आपको यहाँ पे जब आंसर्स लिखने हैं तो पैसेज में दिए गए जो फैक्ट्स हैं उन्हीं पे स्टिक करना है। अगर कोई एक ऐसा पैसेज आ जाता है जिसमें ऐसा टॉपिक है जो आप बहुत अच्छे से जानते हो तो भी अपनी जो ज्ञान है वो उसमें नहीं लिखना है। कोशिश यही करनी है कि हम पैसेज में दिए गए फैक्ट्स पे स्टिक करें, पर लैंग्वेज हमारी हो। इसके साथ में हमें वर्ड लिमिट पे बिल्कुल ध्यान रखना है। देखो यार, जो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको आपको वन वर्ड में आंसर करना होता है या टिक ही करना होता है, उनकी तो कोई लोड नहीं है। बट अगर कोई ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो सब्जेक्टिव टाइप के होते हैं तो उसमें वर्ड लिमिट क्रॉस हो जाती है, जो कि किसी भी लैंग्वेज पेपर में नहीं होनी चाहिए, चाहे फिर वो इंग्लिश हो या फिर हिंदी। ऑलराइट, नेक्स्ट जो है वो है आपका रीडिंग राइटिंग सेक्शन जो है वो भी आपका फुल अटेंशन डिमांड करता है। आपकी क्रिएटिविटी फुल उसमें होनी चाहिए और फुल अटेंशन, फुल अटेंशन आपके पेपर के क्वेश्चंस को अच्छे से रीड करने में, वो क्या मांग रहे हैं, ठीक है, उस चीज में, और क्रिएटिविटी जब आप अपना कंटेंट डेवलप कर रहे हो उसमें। अब इसमें इससे जुड़ी हुई कुछ बातें जैसे कि फॉर्मेट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पर फॉर्मेट्स केवल इंपॉर्टेंट नहीं है। ऐसा नहीं है कि केवल फॉर्मेट्स ही इंपॉर्टेंट है, कंटेंट हमेशा किंग रहेगा। फॉर्मेट का ख्याल आपको रखना है, पर ऐसा नहीं है सिर्फ फॉर्मेट पे एम्फोसाइज करना है। ध्यान रखना है कि अपने व्यूज को एक्सप्रेस करते वक्त हेजिटेट नहीं होना है, क्योंकि आपकी क्रिएटिविटी है जो देखी जाती है जब आप लोग राइटिंग सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे होते हो। नहीं तो राइटिंग सेक्शन का मतलब ही क्या हुआ, यही तो देखा जाता है कि भाई आप कितने क्रिएटिव हो, आप कितने थॉट्स अपने जो है वो वर्ड्स में पुट कर सकते हो। बट यहाँ पर ऐसे व्यूज आपके नहीं आने चाहिए जो आपके टॉपिक से हटकर जा रहे हो।
इसके साथ में आपको एक कोहेरेंट फ्लो जो है वो मेंटेन करना है। आप जब भी लिखने लगते हो तो ऐसा नहीं है लिखते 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 कहीं पर भी पहुँच गए। कोशिश करो कि कोहेरेंट यानी लॉजिकल फ्लो आप मेंटेन करो। आपने एक बात बताई, उसके बारे में डिस्कशन किया, then next idea पे गए, फिर उसके बारे में डिस्कशन किया। एक लॉजिकली मैनर में एक सीक्वेंस के अंदर आपका पूरा का पूरा कॉन्टेंट जाना चाहिए। इन एडिशन टू that आपको राइटिंग सेक्शन के अंदर स्पेलिंग और ग्रामर का तो बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। मात्राएँ इधर की उधर मत कर देना प्लीज, ठीक है, क्योंकि वो बेसिक चीज होती है। तो थोड़ा स्पेलिंग का आपको ध्यान रखना है और कोशिश करनी है कि व्याकरण इधर से उधर नहीं होना चाहिए, आपका ग्रामर भी प्लेस पे होना चाहिए। अच्छा, इसके साथ में अगर हम बात करते हैं ग्रामर की, तो ग्रामर में क्लास टेंथ के बच्चे तो खास करके सुनिए, कॉन्फिडेंस होना ठीक है, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ग्रामर चाहे इंग्लिश की हो चाहे हिंदी की हो, मुझे पता है तुम लोगों की आदत है कि बस बोलकर देख लेते हैं, जो इसमें फिट होगा बस वही यहाँ पे मार्क कर देंगे या वही लिख देंगे। बहुत बार आपके बोलकर देखने वाला जो वर्ड है वो फिट तो हो जाता है, बट वो ग्रामेटिकली फिट नहीं हो रहा होता, तो ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना है। और एक बार जब आपने अपने ग्रामर के सेक्शन को अटेम्प्ट कर लिया अच्छे से, तो एक बार जरूर उसे क्रॉस चेक करना ही करना है। Coming to the literature section, याद रखो अपने व्यूज को, अपने इंटरप्रिटेशंस को हेजिटेट एक्सप्रेस करने में हेजिटेट नहीं होना है। देखिए लिटरेचर के अंदर यही जानना चाहता है सामने वाला एग्जामिनर कि आपने जो चैप्टर्स पढ़े हुए हैं, जो पोएम्स पढ़ी हुई हैं, आप उनके बारे में क्या सोचते हो, आपके क्या इंटरप्रिटेशंस हैं, चाहे वो ऑथर ने क्या लिखा है उसको लेकर हो, पोएट ने क्या लिखा है उसको लेकर हो, तो आपके इंटरप्रिटेशंस यहाँ पे बहुत मायने रखते हैं। ऑथर ने जो लिख दिया वो तो लिख दिया, तो अपने इंटरप्रिटेशन जरूर बताने हैं। इसके साथ ये ध्यान रखना है कि अपने इंटरप्रिटेशन ऐसे नहीं बना बताने कि ये ये ऑथर क्या करेगा, मैं हूं सबसे बड़ा ऑथर। हमेशा जब भी कोई भी क्वेश्चन आता है उसे अपने भाव एक्सप्रेस करने के लिए जब भी आप इंटरप्रिटेशन दिखा रहे होते हो, हमेशा रेफरेंस दो। कवि ने ऐसा कहा है, या फिर आपकी आप ऑथर का रेफरेंस दे रहे हो, आप पोएट का रेफरेंस दे रहे हो, हमेशा रेफरेंस दो, चैप्टर का रेफरेंस दो, पोएट का नाम लिखो, ऑथर का नाम लिखो, आपका थीम डिस्कस करो और फिर ही आंसर में आगे बढ़ो। बिना रेफरेंसेस के लिखे हुए आंसर्स लैंग्वेज या लिटरेचर के अंदर खराब ही होते हैं, उनमें नंबर नहीं मिलते हैं। और फिर आप कहोगे मैम मैंने तो पूरा पेपर अटेम्प्ट किया था, मेरे तो फुल मार्क्स आने चाहिए थे, पर पता नहीं मार्क्स कहाँ कट गए। लिटरेचर में बिना रेफरेंसेस के आंसर लिखोगे तो नंबर कटेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक चीज और ध्यान रखनी है, क्योंकि हिंदी हम में से बहुत सारे लोगों की नेटिव लैंग्वेज है, वर्नाकुलर लैंग्वेज है, हम हिंदी में बात करते हैं, तो हम क्या करते हैं ना, जैसे यार दोस्तों से बात करते हैं वैसे वैसे आंसर लिखने लग जाते हैं, यहीं पे नंबर कटते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको चैप्टर रिलेटेड वोकैबुलरी का इस्तेमाल करना है और कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना है, उन्हीं पे स्टिक करना है, ताकि इसे लगे कि आप अकेडमिक पेपर लिख रहे हो, यार दोस्त से बात नहीं कर रहे हो। नेक्स्ट आपको वर्ड लिमिट का बिल्कुल यहाँ ध्यान रखना है, वर्ड लिमिट एक्सीड होने पे नंबर कटते हैं। जी बिल्कुल ये बात सही है कि टीचर एक एक वर्ड जो है वो गिनता तो नहीं है, बट हर एक टीचर इतना एक्सपीरियंस्ड होता है कि उन्हें पता चल जाता है कि कहाँ पे आपने वर्ड लिमिट एक्सीड कर दी है। अपने आंसर्स को एक बार जरूर रीचेक या रिवाइज कर लीजिए ताकि आपको पता चल जाए कि अगर कहीं पे थोड़ी सी भी मात्रा की गलती हुई है या कोई ग्रामेटिकल एरर हुआ है तो उसे अभी ठीक किया जा सकता है।
ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है हिंदी लैंग्वेज के पेपर के अंदर, चाहे आप कोई सा भी कोर्स से हो, आपको ये बातें आपके हिंदी लैंग्वेज में काम आने वाली हैं। छोटी छोटी चीज़ें हैं, बट इस वीडियो को एक रिमाइंडर की तरह सेट कीजिए अपने दिमाग में। और मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट आप सभी को आपके पेपर के लिए। मुझे पता है कि आप फुल्ली प्रिपेयर्ड हैं, थोड़ा सा नर्वसनेस होती है, थोड़ा सा एंशियस हम फील कर रहे होते हैं क्योंकि आ, हम अपना बेस्ट देना चाहते हैं। यकीन मानिए, अगर आप बेस्ट देना चाहते हैं तो आपको बेस्ट देने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। आपके कॉन्फिडेंस को ओवर कॉन्फिडेंस में बदलने मत देना। राइट अमाउंट ऑफ कॉन्फिडेंस लेकर जितना आपको आता है एकदम अच्छे से, बहुत ही काम होके, एकदम कैप्टन कूल की तरह, महेंद्र सिंह धोनी की तरह एकदम काम होके हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है और हर एक क्वेश्चन को देखते ही माइंड को सिग्नल भेजना है, मुझे ये आता है, इसको मैं फोड़ूंगा, ठीक है। आप बहुत अच्छा पेपर करके आओगे, मेरी आपके साथ में सारी ब्लेसिंग्स हैं और दैट्स इट। इंग्लिश की तैयारी भी हम करने वाले हैं इस चैनल पे, तो चैनल को इंग्लिश के रिलेटेड सारे कंटेंट के लिए बिल्कुल सब्सक्राइब कर देंगे और स्टडी टिप्स और एग्जाम मोटिवेशन के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। मैं आपसे मिलने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, I love you, all the best.